Hey what is up guys welcome back to another brand new episode of GTA 5 तो guys सबसे पहले अगर आपको इस सीरीज में मजा रहें नोगी के वीडियो में मजा है तो फड़ा फट लाइक बड़न को हिंट करो तो अगर पांसो से छेसो लाइक हो जाएगी तो बहुत ही जादा मजा आजाएगा तो अगर आप चैनल पर नहीं हो अभी तक आपने सबस्क्राइब किया तो फट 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 सबस्क्राइब करते हैं तो दोस्तो वेने फ्रैंकलिं को जाने को कह दिया है हमारी हाइस तो बड़ी मज़ेदार रही आज पुलिस हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ी थी लेकिन हमारा प्लान तो मास्टर प्लान था हमने एक सम्मरीन लिए हैं हम पानी के तुरू एस्केप करके आगए लेकिन अभी मैंने फ्रैंकलिं को तो भेज दिया है लेकिन मेरा कुछ और काम अभी बाकी है दोस्तों में तो गाइस ज्वैलरी स्टोर की रॉबरी तो काफी खतरनाक थी अगर आपने नई देखिए तो आई बटन में मैं डाल दूँगा तो उसको आप जाकर जरूर देखना हमने जो एस्केप के भाई बहुत ही खतरनाक है ओ भाई साव आप देख सकते हैं गाड़ी क्या स्कि अब ही वो ज्वैलरी को लेकर मैं जा रहा हो अपने नए घर तो वहा पर जाकी मैं पूरी ज्वैलरी आरेंज करूँगा एंड सब कुछ एक ट्रक में लोड करने वालों मैंने एक ट्रक भी मांगआ है अपने कॉंटेक्ट के थूछ तो यह तो गाइस अभी हम बस रास्ते म आप देख सकते हैं गाड़ी कितनी मस्ट चल रही है मैं अपनी बिलिटी भी यूज कर सकता हूं और बिना टकर के हम चल रहे हैं बहुत जादा मजा रहा है तो यह फ्रैंक्लिन की एक स्पेशल अबिलिटी है कि गाड़ी को बहुत अच्छे से कंट्रोल कर वाता है बहुत स्म मार रहे हैं यहां से हमें लेना है लेफ देखो गाइस इती छोटी से रोड है बर भी हमने साइट से निकाल लिए कितना मजा आता है से गाड़ी को निकाले मैं ओके तो फिर से अब अपनी अबिलिटी का यूज करके एकदम सेक्सी सा कट लिए हमने तो यह ओ भाई साब गा गर की तरवी जादी है हमारा घर एकदम पहाड़ों पयाता है एकदम पर्फेक्ट लोकेशन में घर अपना तो अब ही हमारा मेन फोकस है जो ज्वैलरी हमारे पास है उसको हमें गाड़ी से निकालके अपने घर के अंदर रखने तो यह लोगा इस मेरा घर आ गया जाड़ी इस गाड़ी को अपने वाइड गाड़ी अगेंस्ट और यह लेकर अभी में जाओंगा अपने घर बड़ी चोटी गाड़ी है मेरे साइस के लेगन चलाने में से बड़ा मजा आएगा दोस्तों गाड़ी बली छोटे क्यों ना हो बटाकत इसमें पूरी-पूरी है दोस्तो ओ दोस्तो ट्रेन आ रही है आमें ट्रेन के जाने का इंतजार करना होगा ओके दोस्तों ट्रेन चली गी अब हम आगे बढ़ सकते हैं तो अभी मैं अपनी घर की तरफ चल रहा हूँ दोस्तों इस गाड़ी को पूरी-पूरी स्वीड में बगाने की कोशिश करूँगा तो दोस्तो, मैं अपने घर के काफी करीब आचुका हूं, ये रहा मेरा घर, एंड ये घड़ी है मेरी एसिस्टेंट, मैं गाड़ियां पर पार्क कर देता हूं, दोस्तो, तो दोस्तो, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं मेरा प्लान, तो जैसे ही आपको मालूँ है, बालाज के लिडर ने हम से का था कि ज्वेलिष टूर की रॉबिरी करें तो हमने रॉबिरी दो कर लिए कर लिए धोस्तों मैं और सारा गशारा माल फ्रैंक्लिंद के पास हैंदोस्तों जितना मुझे पता है, Franklin ने मुझे का थे कि वो एक ग्रे कलर की वैन मंगाने वाला है, दोस्तों, तो और गी कभी दिमाग तेज है, दोस्तों, मैंने भी एक ग्रे कलर की वैन मंगा ली है, तो मैं ये वैन लेकर Franklin के घर के पास जाओंगा अभी, और उस वैन में, मैं रखने व कर दोस्तों वह वैन आ चुकी है एंड मैंने उसके अपने गार्डन में पार्क करा दी आप देख सकते हो ग्रेग कलर की मैंने मंगा लिए है जितना फ्रैंक्लिन ने मुझे बताया था वह ऐसी ही वैन में ज्वल्री लेकर बालास के पास जाएगा तो दोस्तों मैं अपनी एस तरनाक बॉम्स हैं दोस्तों, इन बॉम्से पूरी की पूरी बिल्डिंग उड़ जाती है, तो अभी मैं अपनी एसिस्टेंट से बोलके, ये बॉम्स को गाड़ी के अंदर रखवा दूँगा, तो दोस्तों, एसिस्टेंट के थ्रूम मैंने बॉम्स रखवा दिये हैं गाड कर आई है, तो दोस्तों, मैं इस गाड़ी को कई पर भी ठोक नहीं सकता, अगर मैंने गलती से भी इस गाड़ी को ठोक दिया, तो ये बॉम्स फट जाएंगे, एड हमारी हो जाएगी मौ्त, तो वो रिस्क में उठा नहीं सकता दोस्तों, अभी मैं को बड़े आराम से चला पड़ेगा दोस्तों मैं कोशिश करूँगा कि 60 की स्पीड से जादा ना जाओं वैसे तो नाम है मेरा ओगी और काम है मेरा गाड़ियों को बखाना लेकिन आज आज मैं गाड़ी को धीरे चलाने वाला हूँ मैं के टर्निंग्स पे धीरे चलाना हूँ काफी खतरनाक हो सकता ह क्योंकि काफी बड़ा एक्स्प्लोजन हो जाएगा यहां पर और ऑगी के ऐसे चितड़े होंगे कि आगी की पूंच तक ही मिलेगी तो दोस्तों मैं हौन बजाते वह आगे जा रहा हूँ ताकि सामने वाली गाड़ी में को ठोक ना दे यहां के लोग थोड़ी गंधी ठालिया है गाड़ी अपनी आप आगे जा रही है क्योंकि मेरे इस नहीं देना चाहता दोस्तों तो मैं ठोकर बिलकुल नहीं कर सकता दोस्तों आप देख सकते हो अभी तक एक ठोकर नहीं हुए हमारी में बड़े अराम से चला रहो हैं दोस्तों होगी है नाम मेरा और सबर रखना है काम मेरा दोस्तों तो दोस्तों फ्रैंकलिंगा घर पास में है बढ़ उसके घर के सामने से भी जा नहीं सकता तो मैं पीछे वाला रास्ता लूँगा दोस्तों तो हम पीछे से जाएंगे क्योंकि उसके घर के सामने से अगर हम गुसर तो उससे शक्लो सकता है अब ही हम पीछे वाला रास्ता ले रहे है तो ये रोट खाली लग रही है तो इस पर थोड़ भगाई लेते हैं दूस्तों थो दूस्तों ये जो रोड लेफ्ट में आप देख रहे हैं ये फ्रैंकली के घर की रोड है लेकिने पीछे का रास्ता है पीछे का रास्ते से जाना हूँ अभी बस मैं चाहता हूँ कि जैसा मैंने प्लाइन किया है वैसा ही प्लाइन जा है ओके सो गाइस अभी हम जा रहे हैं अब ही हम जा रहे हैं अपने घर के अंदर तो guys मैं main दर्वाजे से entry नहीं लूँगा मैं पीछे के दर्वाजे से जाओंगा क्योंकि वो सीधा में को hall में ले जाएगा अपने and guys अब देख सकतो bag में थोड़ा बहुत समान है and गाड़ी में और समान पढ़ा है थोड़ा बहुत तो guys मैं को call आगया van भार आ चुकी है तो बस मैं जाकर चेक कर रहा हूँ कि van सच में आई है की नी तो यहाँ पर खड़ी होनी चीए yes van दिख रही है मैं को भार जाकर चेक करते कि van में वो fit हो जाएंगे की नी तो guys आप देख सकते हो इसकी boot space किती जादा इत्ती जादा space है पीछे अराम से दोनों box fit आ जाएंगे अब बस काम यह है कि मुझे अकेले उन boxes को अंदर लेकर आना क्योंकि किसी और को पता नहीं चल सकता है अगर किसी और को बता दिया किसी और की मदद ली तो पुलिस में complaint file कर सकता है ओकी तो guys आप देख से तो गाड़ी में मैंने जुएलरी का सारा समान रख दिया है पीछे डिक्की में सब fit हो चुगा है लेकिन ऐसे नहीं जा सकते हैं क्योंकि जुएलरी विंडो से दिखती है लोगों को दिख सकती है तो अभी मैं कोई काला कपड़ा लाना पड़ेगा अंदर से इस जुएलरी को ढखने कि लिए तो अब पता नहीं शायद मेरे घर में काला कपड़ा ओय हो है अवर ले लेता हूँ میں दोस्तों और यहांसे देखते हैं कि फ्रांकले कर क्या रहा है ओके तो दोस्तों हम देख सकती एक ग्रे वैन महा पर खड़ है मैं सही था दोस्तों फ्रांकले अंदर जा रहा है तो इस कि अंदर जाने के बाद मैं इसकी वैन को अपनी वैन से बदल दूँगा इसकी वैन में है जुलरी दोस्तों और मेरी वैन में है बॉम दोस्तों दोस्तों फ्रैंकलिन अंदर चाल चुका है ये वैन को मैं उठा के आगे ले जाने वाला हूँ जल्दी से इसमें बैटके आगे ले जाते हैं इससे पहले की फ्रैंकल बाहर आ जाए तो दोस्तों ये वैन को यहीं पर आगे पाक कर देते हैं एट में जाता हूँ अपनी वैन की तरफ बस आशा करता हूँ कि फ्रैंकल बाहर ना आ जाए वना हमारा प्लैंच ओपट हो जाएगा तो गाइस ये वैन में पड़े हैं बाउम एंड ये वैन को मैं पाक कर दूँगा फ्रैंकल के घर के सामें रंग थोड़ा अलग है बर जितना मैं फ्रैंकलिन को जामता हूँ वो पैचान नहीं पाएगा दोस्तों अब फटा फट उस वैन में जाके बैठ जाते हैं दोस्तों इस वैन में हम बैठ चुके हैं एंड हमने ज्वेल्री वाली वैन ले लिए और फ्रैंकलिन को बॉम वाली वैन ले लिए अब फ्रैंकलिन हमारा सारा काम कर देगा दोस्तों हमें बस एक switch दमाना होगा और एक bomb वाली van Balas के hideout में जाके भड़ जाएगी में दोस्तों हमारा plan एक दम शंदार है इससे देखो ये पूरा टाम खाखा के मोटा हो गया है इसको वॉक पे ले जाना पड़ेगा काफी टाम से इसे attention नहीं देपाऊ इतनी सारी robberies करनी पड़ी हमें recently guys, okay, रंग थोड़ा लग नहीं लग रहे पला नहीं, तो van में बैठ जाते हैं guys, and ये van को अब हम लेके जाएंगे Balas के hideout पे, तो Balas ने मुझे अपनी location send किया है, वो एक construction site पे उन्होंने अपना base बनाएं, तो वहाँ पर उन्होंने हमें बुलाएं अरे भाई, साब इन्हें देखो, इन्हें एक तो गाड़ी चला नहीं, में left जा रहो हो, इन्हें भी right जाना है मतलब जितन में जा रहो हो, इतन उन्हें जाना है तो guys, अभी Franklin जा रहा है, Balas के hideout लेकिन उसे यह नहीं पता है, इस गाड़ी में bomb है और वो तो ऐसे चला रहे है, मतलब जैसे कि इस गाड़ी में ज्वेल्री है, तो अगर इस गाड़ी को Franklin ने जादा ठोका, तो बेटा, Franklin की भी ऐसी तैसी हो सकती, अभी उसने अलोड़ी इपा ठोक दिया construction site में बरना लोग को शक होगा कि बालास के hideout में ये क्या जा रहा है, तो हमें पीछे वाली entrance लेनी पड़ेगी, तो यहां से किसी को पता नहीं चलेगा, ये पीछे वाली entrance से हम गुस रहे हैं, तो बस यहां से entry लेते हैं, ये बालास का hideout है, गाईस साइट में hideout बना है, ताकि किसी को शक ना हो सके, पुलिस को शक ना हो सके, तो बस हम यहां पर आगे जाएंगे, यहां से मोड के गाड़ी को यहां पर आइधिंक पार्क कर देंगे, तो ये रही गाड़ी, ये हुई गाड़ी पार्क, हाँ, पर्फेक्ट, एक दम पर्फेक्ट, गाड़ी से उतरके, अब हम चलते हैं दोस्तों, तो गाड़ी में सारी ज्वेलरी रखी हुए मैंने, बस चलके जाते हैं, ओ भाई साव, आप देख सकते हैं, क्या एक से बढ़कर एक गाड़ी है, ये गनवन के साथ खड़े हैं, इनको किसी का डर नहीं, पुलिस का भी खौफ नहीं है, हम चलेंगे अंदर, इनके बॉस से मिलने, ये लाइन में बॉस आगे खड़ा है, गिटार सुन रहे हैं, वर्काउट कर रहे हैं, वाँ भाई साथ, हमारी ऐसी तैसी करें, खुद वर्काउट कर लो तुम, एए फ्रैंक्लिन, तेरा कैसे आना हुआ फ्रैंक्लिन, तो सारा जोलरी स्टोर का माल में एक वैन में रखा है, और उसे ला बाई आजा बरोसा नाम की तो चीज रहनी की है, इस दुनिया में बालास लोग तो कभी किसी का बरोसा करते नहीं, तो आ रहे हैं और पीछा रहे है, तो इसको बस एक बार दिखा के आनी की वैन खड़ी है, या जबर्दस गाड़ी, मेरे दिल आ रहे हैं गाड़ी उपर मन तो चल आजा, अब अपने बाउस को बता देगी, तो गाइस बस अब इसने देख लिए, यह जाकर अपने बाउस को बताएगा कि वैन खड़ी है, तब ही जाकर आए थिंग हम बुगाटी अपनी ले जा पाएंगे या से, चला आदा फटा फटा बाई, मैं को बुगाटी लेकर निकलना है, बहुत कामे में को, एक तो मॉंटी, क्या वैन खड़ी थी, मॉंटी, हाँ सर, वैन तो खड़ी थी, एक तो फ्रैंक्लिन, तो आप देख सकते हो, इन बालस के यहाँ पर काफी और धंदे भी चलते हैं, आप देख सकते हो, काफी इलीगल माल इन्होंने य यहाँ पर देख सकते हो, सामने क्या पुशब मार रहे, क्या पुशब चैलेंज है, आच्छा, यह लोग चैलेंज कर रहे हैं, जो भी यह चैलेंज जीते हो, यह सामने खड़ी ब्लैक गाड़ी लेके जाएगा, तो कितनी मस लग रही है गाड़ी बाई साभ, एक्दम खतर पहर नपर क्या चल रहा है यहां पर यह बिजा रहे है बॉंगो बिजा जा रहे है यहां पर यह बैसाब अपने यहां पर देख से क्थ यह फिण एक बाइस उम्हें और टो पूरे सांटोस का इनकी कुछ ना कुछ प्लैनिंग चली रही है किसी और चोरीगी यहाँ पर welding चलती है तो इन्होंने नया नया बेस बनाना शुरू कि यहाँ पर तो अभी भी तयार कर रहे हैं से तो गाड़ी बिग गई होथी आप देख सकते हैं मैट ब्लाक एंड सिल्वर कलर की बुगाटी चिरॉन कितनी मस्त लग रहे हैं नियॉन लाइट्स के साथ में को तो यह जादा पसंद आ रही है बट ओगी को आप सामने से देख सकते हो भाई साब और यह पीछे का व्यूस का किसी को भी ठोकर निमार सकते हैं तो गुलियों की बरसात करने हैं या पर पिलर विलर भी इतने बड़े अराम से निकालकर पड़े तो हमारे लेने के देने पड़ जाएंगे, बड़े अराम से कट मार के निकालना पड़ेगा, इसका टर्णिंग रेडियस काफी जाद है, ओ भाई साब, यह लोग डर गए, अब यह गोली मचला ना, देखो, ओ भाई साब, यह भी डर गए, वाँ, बुगाटी है, गाड़ी तो दोस्तों, फ्रैंक्लिन गाड़ी लेके जा चुका है, फ्रैंक्लिन तो चला गए है दोस्तों, अब आ गया काम, उस वैन में पड़े बॉम को फोड़नेगा, फ्रैंक्लिन, तो दोस्तों आप देख सकते हो, कितना खतरनाक एक्स्प्लोजन हुआ है, मैंने दो बॉम जरूरी था दोस्तों, कि ओगी से लोगे पंगा, तो हो जाओगे नंगा, मैं, दोस्तों, यहां पर पुलिस की वास क्यों आ रही है, मेरे घर के पास, एक सेकंड के लिए तो मैं डरी गया था, कि पुलिस मेरे पीछा आ रही है, मैं, बट खेर, हम गामने घर पहुच चुक मैं, मैं, और मैं हुआगी, मैं मिलूंगा आप से, जी लिए फाइक के अगले वीडियो में, तब तक के लिए, स्टेए क्लासी एन उसम, मैं,